CEC Gurukul लेक्चर में आप सभी दर्शकों एवं श्रोताओं का स्वागत। मैं शंकर कुमार, इतिहास विभाग हिंदू कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय में कार्यरत हूं और आज जिस विषय पर हम चर्चा करने जा रहे हैं वो पुनर्जागरण का है, यूरोपीय संदर्भ है पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दियों का, और पुनर्जागरण जिसे रेनेसां के नाम से हम जानते हैं, उसकी शुरुआत इटली के सिटी स्टेट्स में हुई और उसके कई महत्वपूर्ण बिंदु हैं। वो जो परिवर्तन है मूलतः वो सांस्कृतिक परिवर्तन की हम बात करते हैं पुनर्जागरण के तहत, और उसमें ह्यूमनिज्म जो है, यानी कि जो सारे जो समझ है रेनेसां की, उसके केंद्र में मनुष्य है, न कि गॉड या भगवान या बाकी कोई कंसर्न। और ऐसा इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि इसके पहले के काल में जो पूरी यूरोपीय राजनैतिक और धार्मिक व्यवस्था है उस पर चर्च का काफी प्रभाव था, और ऐसा भी माना जाता है, हालांकि चर्च के प्रभाव को कम करने के लिए एक अलग आंदोलन हुआ जिसे हम रिफॉर्मेशन के नाम से जानते हैं, तो उसे उससे हमें कंफ्यूज नहीं करना है रेनेसां को। रेनेसां उसके पहले के काल का संदर्भ है रेनेसां का, लेकिन रेनेसां को आधुनिकता का ट्रिगर पॉइंट भी माना जाता है और आधुनिकता की शुरुआत भी मानी जाती है रेनेसां। लेकिन ऐसा ना हो कि हमारी पूरी समझ रेनेसां की बाद में आए हुए परिवर्तनों के के आलोक में होने लगे। लेकिन एक इतिहासकार के लिए हमेशा यह चैलेंज होता है कि वह उक्त काल में ही उसकी समझ बनाने की कोशिश करे। निश्चित रूप से उसका यह यह एक बड़ी घटना थी, यह एक बड़ी प्रक्रिया थी, यह एक बड़ा परिवर्तन था, और आधुनिकता के कई पक्ष जो हैं वो कालांतर में इससे प्रभावित हुए और इससे इंस्पायर हुए। परंतु अगर हम पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दियों के संदर्भ में इसको समझने की कोशिश करें और इतिहास लेखन में कैसे इसकी समझ अलग अलग तरीकों से बनी है, अगर उसकी चर्चा करें तो हम पाते हैं कि रेनेसां को केवल ह्यूमनिज्म के दायरे में भी समझना संभवतः सही नहीं होगा।
एक दूसरा जो इसका पक्ष है वो है कि क्या अक्सर हम बोल देते हैं कि रेनेसां वाज अ मूवमेंट, ठीक है, यह एक आंदोलन था। तो आंदोलन था तो आंदोलन के और क्या-क्या पक्ष होते हैं, क्या वो सारे पक्ष रेनेसां सेटिस्फाई कर रहा था? तो इन सारे बिंदुओं पर आज हम चर्चा करेंगे। और जैसा कि आप अपने स्लाइड पर देख सकते हैं, पहला बिंदु जिस पर इतिहास लेखन के दृष्टिकोण से रेनेसां की समझ हम बनाने की कोशिश करते हैं वो रेनेसां एज अ मूवमेंट, ठीक है, तो पुनर्जागरण एक आंदोलन के तौर पर। तो अगर यह आंदोलन था तो किसी भी आंदोलन में जैसा हम जानते हैं कि उसके प्रोटैगनिस्ट्स होते हैं, उसके कार्यकर्ता होते हैं, उसको करने वाले, उस आंदोलन को आगे बढ़ाने वाले, उसको संक्रमित करने वाले, उसको प्रसारित करने वाले लोग होते हैं। And they are conscious people, they are a set of people. वो वो एक बॉडी होता है, वो एक ग्रुप होता है जो उन्हें पता होता है कि वो क्या कर रहे हैं, right. So it's a body of persons, और उनमें उनमें एक एक समझ और जोश बनी हुई होती है और उस ध्येय से, उस उद्देश्य से वो सारे कार्य करते हैं। तो क्या रेनेसां के संदर्भ में ऐसा कहा जा सकता है? क्या हम कह सकते हैं कि अगर यह एक आंदोलन था तो it had a very defined set of persons और बॉडी ऑफ पर्सन्स? तो संभवतः जो हमें उत्तर मिलता है वो हाँ में मिलता है। हाँ, निश्चित रूप से अगर स्रोतों को देखें तो ह्यूमनिस्ट्स जो थे वो अपने आप को रेनेसां के इस आंदोलन के प्रोटैगनिस्ट्स के तौर पर देख रहे थे। वो अपने आप को रेनेसां लाने वाले कार्यकर्ता के तौर पर अपने आप को देख रहे थे। That was how they identified their own selves, ठीक है। तो यह एक बात की जाती है रेनेसां का, रेनेसां को मूवमेंट के तौर पर समझने के लिए, और गॉम्ब्रिक जो है वो इस बात को काफी ज्यादा तूल देते हैं कि रेनेसां को हमें एक मूवमेंट के तौर पर समझना चाहिए। और यहां अगर आप देखें तो गॉम्ब्रिक ये कह रहे हैं कि ये जो ह्यूमनिस्ट्स थे, जो कि प्रोटैगनिस्ट्स थे रेनेसां के, they are not as lovers of humanity or devotees of man rather than God, but they are understood in some other terms. They are simply the teachers or students of a particular way of studying the classics, that is studia humanitatis. तो अब आगे जाकर, और यह महत्वपूर्ण है जिसे हम कहते हैं कि इटिमोलॉजी, एक शब्द या एक टर्म इतिहास में या कालांतर में मीनिंग बदलता रहता है, उसके उसके अर्थ बदलते रहते हैं, संदर्भ बदलने के साथ उसके अर्थ बदलते रहते हैं। तो अगर इस शब्द को, ह्यूमनिज्म शब्द को रेनेसां के संदर्भ में ही केवल हम देखें, न कि अब जैसे लिबरलिज्म अगर हम कहें तो लिबरलिज्म जिस समय फ्रेंच रिवॉल्यूशन के समय में जब इसकी बात की जा रही थी तो लिबरलिज्म के तहत हम वो कौन सी चीजें थी जो समझ पाते थे, और आज अगर हम लिबरलिज्म की बात करें तो आज की हमारी समझ जो है लिबरलिज्म की वो उससे काफी विस्तृत है। तो वैसे ही अगर ह्यूमनिज्म की बात करें तो रेनेसां के समय में जो लोग अपने आप को ह्यूमनिस्ट्स कहते थे या लोग जो ह्यूमनिस्ट दूसरों को करार देते थे, वो वैसे लोगों को करार देते थे जो कि स्टडिया ह्यूमैनिटैटिस में लिप्त हों या जो ग्रीक और रोमन क्लासिक्स को पढ़ते हों, और उनका यही काम था कि वो क्लासिक्स को पढ़ते हैं और उसी के अनुरूप कुछ परिवर्तन लाने की कोशिश कर रहे हैं। So that was the understanding of humanism. यह जो समझ गोम्ब्रिक यह हमें बताते हैं कि ह्यूमनिज्म की जो समझ बनी कि they are the devotees of man rather than God, वो संभवतः रेनेसां के बाद की समझ बनी होगी। मॉडर्निटी के बाकी जो पहलू हैं उसके आने के पश्चात यह समझ बनी होगी और ह्यूमनिज्म का अर्थ जो है वो ज्यादा स्ट्रेच किया जा रहा था, उसका फैलाव ज्यादा हो रहा था, और बाद की घटनाओं ने यह सिद्ध किया कि ह्यूमनिस्ट्स मूलतः भगवान से इतर मनुष्य को केंद्र में रखकर चीजों को समझने की कोशिश कर रहे थे। हो सकता है कि हम इस बात से सहमति रखें, परंतु गोम्ब्रिक का यह कहना है कि अगर हम समकालीन स्रोतों को देखें, समकालीन ग्रंथों को देखें, तो ऐसा प्रतीत होता है कि ह्यूमनिस्ट्स वो हैं जो कि क्लासिक्स को पढ़ रहे हैं, और क्लासिक्स में कई सब्जेक्ट्स आते हैं, उसकी चर्चा हम लोग आगे करेंगे। और जैसा कि आप अपने स्लाइड पर देख सकते हैं कि कई जो लीडिंग फिगर्स हैं रेनेसां के, जैसे ब्रूनी, पोजियो, वो लोग स्टडिया ह्यूमैनिटेटिस को अपनी स्पेशलाइजेशन मानते हैं, वो अपनी विशिष्टता मानते हैं कि वो विशिष्ट इसीलिए हैं क्योंकि वो क्लासिक्स पढ़ रहे हैं और उनका मूल काम यही है। तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि जो उनका सेल्फ आइडेंटिफिकेशन है वह यह है कि वो ग्रीक एंटिक्विटी के क्लासिक्स को पढ़ते हैं, और इसी कारणवश हम रेनेसां को एक सेल्फ कॉन्शियस मूवमेंट भी कहते हैं, with a genuine spirit de corps, यानी कि जो जो एक जज्बा है, जिस जज्बे के साथ वो क्लासिक्स को पढ़ रहे हैं, वो जज्बा बिल्कुल डिफाइंड है, एक एक जोश है और उसका एक अर्थ है, उसकी एक मीनिंग है। वो एक वो एक it is something it is something tangible, that spirit is very much there and it is shared by all the humanists. वैसे सभी लोग जो स्टडिया ह्यूमैनिटैटिस में लिप्त हैं वो इस जोश से भी प्रभावित हो रहे हैं और इससे आंदोलित हो रहे हैं। तो गोम्ब्रिक का यह कहना है कि हमें पुनर्जागरण को एक आंदोलन के तौर पर समझना चाहिए और एक आंदोलन के लिए, इतिहास में एक आंदोलन के लिए जो उसके मूल तत्व होते हैं, उसकी जो फीचर्स होती है, वो सभी फीचर्स रेनेसां में भी सेटिस्फाई हो रहा है। उसके प्रोटैगनिस्ट्स हैं, उसमें वो स्पिरिट भी है, वो क्या कर रहे हैं उन्हें पता है, जो आप कहते हैं कि आत्मचेतना है वो देखी जा सकती है इन लोगों में, और इसका वो उदाहरण भी कई देते हैं गोम्ब्रिक। लेकिन अगर गोम्ब्रिक की बातों या उन गोम्ब्रिक की प्रस्तावना का हम क्रिटिक करें, उसकी अगर हम आलोचनात्मक दृष्टिकोण से उसको समझने की कोशिश करें, तो ऐसा प्रतीत होता है कि गोम्ब्रिक कहीं ना कहीं हमें यह बताना चाह रहे हैं कि Renaissance humanism is equal to Renaissance, यानी humanism is equal to Renaissance. Humanism जो है वही पुनर्जागरण है, ऐसा नहीं है। और रेनेसां के ऊपर या पुनर्जागरण के ऊपर जो बाद के शोध हुए, उससे ऐसा प्रतीत होता है कि जो जो बेसिक इंस्पिरेशन है रेनेसां की, उसे हम काफी सीमित तरीके से पारंपरिक रूप में ग्रीस और रोम की जो क्लासिक पीरियड है उसी दायरे में देखने की कोशिश करते हैं, जबकि it only partially was the work of humanists. तो रेनेसां या पुनर्जागरण जो आंदोलन के तौर पर हम समझते हैं वो केवल ह्यूमनिस्ट्स का किया कराया नहीं था, उसके अलावे भी कई इसके प्रोटैगनिस्ट्स थे जो कि संभवतः ग्रीक क्लासिक्स या स्टडिया ह्यूमैनिटैटिस में लिप्त न हो, उसके परे भी कई एक्टर्स हैं जिन्होंने पुनर्जागरण को एक एक नई मीनिंग और एक एक कंटेंट दिया। और इस दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो ऐसा प्रतीत होता है कि गोम्ब्रिक की जो प्रस्तावना है वो थोड़ी उतनी सटीक नहीं दिखती, क्योंकि रेनेसां के जो रूट्स हैं वो ज्यादा डाइवर्स हैं, वो ज्यादा आप कह सकते हैं कि एक ही दायरे में सीमित नहीं है, जैसा कि पारंपरिक रूप में हम लोग ग्रीक और रोमन क्लासिक्स को मानते हैं। और जो क्लासिकल एंटिक्विटी के इतर भी कई इंस्पिरेशंस जो हैं रेनेसां की, वो देखी जा सकती है। और उसका अगर हम जैसा कि आप अपने स्लाइड पर देख सकते हैं, there was it's a wide ranging chronologically and geographically you know located in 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 things beyond the classic antiquity. तो जो कि आपके स्लाइड पर आप देख सकते हैं, जो इंस्पिरेशन है वो अरेबिक भी है, वो जूइश भी है, वो बाइजेंटाइन से भी लिया जा रहा है। तो ऐसा नहीं है कि केवल एक सीमित दायरे से जो ग्रीस और रोम की क्लासिक क्लासिकल पीरियड है वहीं से सारे इंस्पिरेशन आ रहे हैं, बल्कि it is more eclectic, it is more diverse. और कई संवेदनाएं, मूल संवेदनाएं रेनेसां की वो अरब से या जूइश बैकग्राउंड से या बाइजेंटाइन बैकग्राउंड से भी आ रहा है। अर्ली क्रिश्चियनिटी में जो चीजें की जा रही थी वो भी कहीं ना कहीं उसका भी इंस्पिरेशन रेनेसां में या रेफरेंस रेनेसां में हमें देखने को मिलता है। और सबसे बड़ी बात, मिडिवल कल्चर एंड स्कॉलास्टिसिज्म। अक्सर इतिहासकार यह मानते हैं कि Renaissance was something different from medievalism, Middle Ages और स्कॉलास्टिसिज्म। स्कॉलास्टिसिज्म वह काल विशेष का अध्ययन का तरीका था जो कि रेनेसां के पहले का था, जहां लोग क्लासिकल टेक्स्ट को पढ़ तो रहे थे, पुराने ग्रंथों को पढ़ तो रहे थे, परंतु जो उसका सामाजिक और सिविक पक्ष है या सांस्कृतिक पक्ष है वह काफी सीमित था और लोग अपने व्यक्तिगत संतुष्टि के लिए या एकेडमिक अकादमिक कारणों से उन ग्रंथों को पढ़ रहे थे। उसका कोई सिविक या सोशल स्पिन ऑफ नहीं हो रहा था स्कॉलास्टिसिज्म या यानी कि तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दियों में। परंतु वही क्लासिकल टेक्स्ट्स को या अन्य जगहों के टेक्स्ट्स को जब रेनेसां के समय पढ़ा जाने लगा इटालियन सिटी स्टेट्स में, या उसकी कलाकृतियों को समझा जाने लगा, उसे पुनर्जीवित करने की कोशिश की जाने लगी, तो हम पाते हैं कि वो एंटिक्विटी को या क्लासिकल पीरियड को, जो ग्रीस का क्लासिकल पीरियड है, उसको पुनर्जीवित करने के परे भी कई कोशिशें उसमें अंतर्निहित हैं। यानी कि it was not an unadulterated revival of antiquity. केवल यूरोप के क्लासिकल पीरियड को पुनर्जीवित करने की कोशिश मात्र रेनेसां में नहीं की गई थी, परंतु रेनेसां इससे बाहर और अन्य चीजों को भी सांस्कृतिक रूप से रीइन्विगरेट कर रहा था।
तो ये एक आप आलोचना के तौर पर गोम्ब्रिक की कर सकते हैं कि वो ह्यूमनिज्म के तौर पर रेनेसां को काफी सीमित दायरे में देखने की कोशिश करते हैं, जबकि बाद के शोध हमें यह दिखाते हैं कि रेनेसां में अन्य जगहों के भी इंस्पिरेशंस हैं और कालखंड में भी क्लासिकल पीरियड के बाद के भी पीरियड से इंस्पिरेशन लिया जा रहा है। सो मच सो कि जो स्कॉलिस्टिसिज्म है और मिडिल एजेस है जिसको रेनेसां से बिल्कुल डायमेट्रिकली अपोजिट माना जाता था, उसका भी कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूशन हमें रेनेसां में देखने को मिलता है या निरंतरता देखने को मिलती है रेनेसां में। तो ये एक नई बात उभर कर आती है अगर हम गोम्ब्रिक को आलोचनात्मक दृष्टिकोण से देखें। एक उसके पश्चात जो एक समझ बनी Historiography में, इतिहास लेखन में रेनेसां के ऊपर, वो पॉल ऑस्कर क्रिस्टलर के के पुस्तक से मिलती है। उन्होंने जो रेनेसां के बारे में जानकारी दी, वो मानते हैं, क्रिस्टलर का मानना है कि Renaissance was a hybrid phenomenon, और जिसकी चर्चा हम लोग अभी कर चुके हैं कि एक एक वचनीय जो सोच है रेनेसां की ह्यूमनिज्म के तौर पर या क्लासिकल एंटिक्विटी के तौर पर, उसको पुनर्जीवित के, करने के तौर पर, उससे इतर बाकी जो इंस्पिरेशंस हैं उनका भी कहीं ना कहीं योगदान रेनेसां में रहा है। तो इसलिए इसे एक बहुवचनीय समझ के तौर पर समझने की जरूरत है, न कि एक वचनीय तौर पर। वैसे ही क्रिस्टलर आगे कहते हैं कि it it is not a revival of antiquity but as reinvigoration of arts और डिसिप्लिन्स ऑफ लर्निंग और drawing on a variety of chronological and geographical sources. और इसकी चर्चा हम लोगों ने अभी तुरंत की कि इसे रिवाइवल या रीबर्थ के तौर पर, पुनर्जीवन के तौर पर न समझकर आप कह सकते हैं कि रीइन्विगरेशन के तौर पर समझे तो बेहतर होगा, क्योंकि शायद कोशिश यह नहीं थी कि वैसा ही बना दें जैसा कि क्लासिकल पीरियड में ग्रीक और रोमन स्कल्पचर्स बनाया करते थे, या वैसा ही चित्रण कर दें जैसा कि अतीत में किया जाता था क्लासिकल पीरियड में, बल्कि उसमें एक नई जान फूंकने की कोशिश की गई, उन कृतियों में एक नई जान फूंकने की कोशिश की गई जो कि एंटिक्विटी के सेंसिबिलिटी से बाहर भी था, जो कि एंटिक्विटी की सीमाओं को भेद कर वो आगे भी बढ़ता जा रहा था। और जैसा कि पहले हम लोग ये चर्चा कर चुके हैं कि भौगोलिक दृष्टिकोण से भी इसे केवल अगर हम ग्रीस और रोमन सिस्टम में सीमित कर दें तो संभवतः हम गलती कर रहे होंगे। वैसे ही जैसे अगर हम कालखंड के दृष्टिकोण से केवल क्लासिकल पीरियड को इंस्पिरेशन मान रहे हैं, जिसकी रिवाइवल की जा रही है रेनेसां में, तो भी शायद हम गलती कर रहे हैं, क्योंकि जैसा मैंने आपको पहले बताया कि अर्ली क्रिश्चियन पीरियड से या जूइश ट्रेडिशन से या बाइजेंटाइन ट्रेडिशन से भी रेनेसां के आर्टिस्ट्स या रेनेसां के जो प्रोटैगनिस्ट्स हैं वो काफी प्रभावित और आंदोलित हो रहे हैं। इसके अलावा क्रिस्टलर हमें यह भी बताते हैं कि अगर गॉम्ब्रिक ने हमें यह समझ दी है कि Renaissance was a movement with respect to humanism, तो क्रिस्टलर भी इस बात से सहमति रखते हैं कि हां, मूवमेंट के तौर पर निश्चित रूप से हम ह्यूमनिज्म को मान सकते हैं, लेकिन पूरे रेनेसां को नहीं, क्योंकि Renaissance is a bigger entity. Humanism was just one part of Renaissance and certainly humanism was a movement. तो ह्यूमनिज्म एक आंदोलन निश्चित रूप से था, ऐसा क्रिस्टल भी मानते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि पूरे रेनेसां को, पूरे पुनर्जागरण को केवल ह्यूमनिज्म के दायरे से अगर देखने की कोशिश करते हैं तो हम इसका एक गलत तरीके से, एक काफी सीमित तरीके से एक दृष्टिकोण बना रहे हैं। Renaissance was much much over and beyond this. तो यह हमें क्रिस्टलर बताते हैं। और इसके अलावा जो स्टडिया ह्यूमैनिटेटिस की चर्चा हम लोगों ने पहले की थी कि ह्यूमनिस्ट्स वही हैं जो कि ह्यूमैनिटेटिस स्टडिया में लिप्त हैं, यानी कि क्लासिक्स को वो पढ़ रहे हैं, जो कोर सब्जेक्ट्स स्टडिया ह्यूमैनिटेटिस की थी, जैसे grammar, rhetoric, poetry, history, moral philosophy, तो ये सारे कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं, ऐसे विषय हैं जो स्टडिया ह्यूमैनिटेटिस के अंतर्गत पढ़ा जा रहा था और उसकी व्याख्या की जा रही थी। और अगर हम इस इन इन विषयों को देखें तो हम पाते हैं कि ग्रामर और रेटरिक तो मध्यकाल में भी लोग पढ़ रहे थे, और जिसे हम फ्यूडल एज मानते हैं, जिसे हम सामंतीय व्यवस्था के तौर पर मानते हैं, मिडिल एजेस मानते हैं, डार्क एज मानते हैं। तो अगर यूरोप के मिडिवल एज को देखें, मिडिवल परंपरा को देखें, मध्यकालीन परंपरा को देखें, तो उसमें लोग क्लासिकल पीरियड की या स्टडिया ह्यूमैनिटेटिस की ग्रामर पढ़ रहे थे, रेटरिक मिडिवल एज में भी पढ़ा जा रहा था। तो ऐसा नहीं है कि medieval age was an inversion of antiquity. सच्चाई तो यह है कि जो मिडिल एज रिकंस्ट्रक्शन है, इतिहास लेखन में, that is a by product of Renaissance. Renaissance ने अपने काल के पहले के कालखंड को दर्शाने के लिए जो शब्द प्रयोग किया, जो फ्रेज प्रयोग किया, that was middle age. जो मिडिल एजेस में उन शताब्दियों में रह रहे थे यूरोप के लोग, वो अपने आप को खुद सूचित करने के लिए इन शब्द का प्रयोग नहीं कर रहे थे। So Renaissance in fact in fact coined this term middle age for the period that separated it from the antiquity. तो एंटिक्विटी और रेनेसां के बीच के कालखंड को uh, एक uh, नाम जो दिया गया मिडिल एजेस का, वो रेनेसां का दिया हुआ नाम है। और अपनी बात को आगे रखते हुए क्रिस्टलर हमें यह भी बताते हैं कि humanists were successors of medieval Italian dictators, Uh, but were distinguished from uh, these uh, predecessors by a new interest in direct study and first-hand knowledge of Greek language and texts. तो uh, हम कह सकते हैं कि यहां हमें निरंतरता देखने को मिलती है रेनेसां और ह्यूमनिस्ट्स की मिडिवल टाइम्स से। तो मिडिवल जो मिडिल मध्य युगीन जो तरीका है चीजों को पढ़ने का, वो उसमें विषय के तौर पर तो हमें निरंतरता मिलती है, परंतु जो शैली है, जिस शैली में उसे पढ़ना है, एंटिक्विटी के टेक्स्ट को पढ़ना है, वो अंतर था। और अब रेनेसां के समय में आ, सीधा वो उसी भाषा में, ग्रीक भाषा में उसको समझने की कोशिश कर रहे थे, न कि कोई ट्रांसलेटेड या आर्टिफिशियल तरीके से या उसकी टिप्पणियों को, कुंजियों को पढ़कर वह समझ बनाने की कोशिश नहीं कर रहे थे। बट रेनेसां स्कॉलर्स जो हैं वो सीधे तौर पर ग्रीक भाषा जानकर फिर इस प्रकार के ग्रीक ग्रंथों का अध्ययन कर रहे थे। और इस दृष्टिकोण से रेनेसां के जो स्कॉलर्स थे वो मिडिवल स्कॉलिस्टिसिज्म या मिडिल एजेस के जो अध्ययन की परिपाटी थी उससे अलग और भिन्न थे। इसके अलावा यह भी कहा जाता है कि Renaissance humanism is not a new philosophy, क्योंकि स्कॉलिस्टिसिज्म सोलहवीं शताब्दी तक इटली में हमें व्याप्त मिलता है। तो जो मध्यकालीन अध्ययन की परंपरा है, क्लासिक्स को पढ़ने और समझने की परंपरा है, ऐसा नहीं है कि रेनेसां के आने के बाद वो पुनः बंद हो गया और सहसा बंद हो गया, बल्कि स्कॉलिस्टिज्म आगे भी सोलहवीं शताब्दी इटालियन सिटी स्टेट्स में भी हमें देखने को मिलता है, वो ट्रेडिशन भी व्याप्त है। साथ में रेनेसां की जो ट्रेडिशन है वो भी व्याप्त है। और आगे चलकर कालांतर में, भविष्य में हम पाते हैं कि स्कॉलिस्टिसिज्म गॉट ऑब्लिटरेटेड और रेनेसा जो है वो केंद्र में आ गया। तो लेकिन अगर पंद्रहवीं शताब्दी और सोलहवीं शताब्दी के परिदृश्य को देखें तो हमें ऐसा कोई ब्रेक डायरेक्ट नहीं देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं हम पाते हैं कि क्रिस्टलर जो हैं वो मध्य युग और रेनेसां या पुनर्जागरण की निरंतरता को ज्यादा तरजीह देते हैं और इसके इसके आप विरोध में कह सकते हैं या इससे इतर हाना ग्रे जो कहती हैं, उनका कहना है कि शायद क्रिस्टलर जो हैं वो ज्यादा ही तूल दे रहे हैं इस बात को कि रेनेसां जो है या पुनर्जागरण जो है वो मध्य युग से बिल्कुल अलग नहीं है, बल्कि उसके तार मध्य युग से जुड़े हुए हैं। तो जो निरंतरता जिस जिसको क्रिस्टलर उद्धृत कर रहे हैं उसको तोड़ने की कोशिश हाना ग्रे करती हैं और वो स्टार्कनेस दिखाने की कोशिश करती हैं कि भाई ये निरंतरता उतना उद्धृत नहीं होता है। और उनका हाना ग्रे का कहना है कि ये पेशों में या जो लिटरेरी जॉनर हैं उसमें तो हमें यह निरंतरता देखने को मिलती है, लेकिन जो सब्जेक्टिव एटीट्यूड है इलोक्वेंस और रेटरिक पढ़ने का रेनेसां में वो बिल्कुल भिन्न था। और इसी की चर्चा मैंने आपको सिविक सेंस में की थी कि जब रेनेसां के स्कॉलर्स क्लासिक्स को पढ़ रहे हैं तो उसका एक सिविक वैल्यू, वो उसको इनकलकेट करना चाहते हैं और वो एक फैशन के तौर पर उसे पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि जैसा आप आगे देखेंगे कि रॉबर्ट ब्लैक इस बात को काफी उद्धृत करते हैं और उनका कहना है कि ये जो स्टडिया ह्यूमैनिटेटिस है, जिसे हम मध्यकाल में भी होते हुए देख रहे हैं, स्कॉलास्टिसिज्म में भी देख रहे हैं, लेकिन रेनेसां के समय में ये क्यों इतना फैशनेबल और इतना गेम चेंजर सा हो गया, वो इसलिए क्योंकि इसके पॉलिटिकल और सोशल कोरिलेट्स भी थे। तो इसके यानी कि जो रेनेसां काल के जो फिलोसोफर्स थे, जो स्कॉलर्स थे, पेंटर्स थे, आर्किटेक्ट्स थे, उनकी दक्षता जो क्लासिक्स में थी उसकी मांग थी, उसकी राजनैतिक मांग थी, उसकी सामाजिक मांग थी। तो कहीं ना कहीं it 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 presupposes an emergence of distinguished badge of leaders of Italian and European society. जो इस मामले में दक्ष हैं वो सामान्य से अलग दिखते थे और उसका जो उस समय की रूलिंग पॉलिटिकल एलीट थी वो इस तरह के लोगों की खोज में थे, वो उन्हें तरजीह देते थे। तो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल लिवरेजिंग भी हो रहा था, उसका एक उसका एक राजनीतिक जो फायदा रेनेसां के स्कॉलर्स को भी हो रहा था। इस बात को रॉबर्ट ब्लैक जो हैं वो उद्धृत करते हैं और मोटे तौर पर जो इतिहास लेखन में रेनेसां की समझ है उसके अलग अलग आयामों को मैंने यहाँ संकलित कर कर आपके समक्ष रखा और मोटे तौर पर आप इन्हीं कॉन्टूर्स के बेसिस पर रेनेसां के इतिहास लेखन को समझ सकते हैं। धन्यवाद।